नमस्कार मैं हूं रवी सिंग मैं आपको लिएक रहा हूं आज उधम पुर रोंड मेल पहले में आपको यह बता दू कि रोंड मेल पोलीस चोकी बनी वी है और यहां के इंचार्ज राहुल जुंबाल है राहुल जुंबाल जी का आज पहला दिन था आज यहां पर उनके ट्र हैं ताले के अंदर में आपको बढ़ा दूं कि इस ताले के अंदर दूधारी पशू 20 के रीज जानबर बढ़ा जा रहें देखें पुलीज किना के लगे रहते हैं लेकिन जो इनके समगलर ये 20 के क्रेम देखे राहूल जंबाल जी की मैं अगर बात करूँ तो उधुमपुर में ये थे तो समय भी काफी नाके लगाए जाते थे इनकी उर से और कई दुधारी पशों को पशु तस्क्रों से अजाद भी करवाया गया है और कई नशा तस्क्रों को भी इ की कि ये आovीसर हैं यहां के अधिकारी हैं और आज इनका पहला दिन था और पहले दिन इन्होंने एदेखे उते सबसे यह बीस तक इसमें यह जानवर है यह यह गाये है इक गई कि अधिक इबाद कम नहीं देखेद ट्रक कितना अबड़ा है इसे कहा जाए यह बारा टाइर स्ट्रक के हैं लेकिन इस ट्रक के अंदर यह बीस के करीब मैं फिर आपको बता दूँ कि बीस के करीब यह जानवर हैं इसके अंदर मैं फिर बताओ दूँ आपको कि यह देखे कि इस तरह से यह एक गाये इसके अंदर मैं बात करूंँ को कुछ गाये बेहोश भी पड़ी हुए हैं अंदर हैं पीछे लेकिन 18 से 20 यह जानवर में आपको कहुंद तो 18 से 20 जानवर हैं यह और यह ट्रक जम्मू से कश्मीर की और ले जाया जा रहा था है यह तो मैं ट्रक के बारे में मैंने पहले भी आपको जानकारी दी है कि उधनपुरा सच्च और अगवीर सिंग मोके पर पहुंचे हैं वो भी यहां पर आए हुए हैं लेकिन यह देखें मैं आपको फिर बता दो कि यह देखें यह 18 से 20 यह दुधारी जानवर हैं यह जम्मू से किश्मीर की और यह ट्रक जा रहा था यह ट्राला जिसे कहा जाए यह बड़ा ट्राला और राहुल जंबाल के अगर मैं बात करूं तो यह पहला दिन है उनका और यह पह एक व्यक्ती भी इसमें पकड़ा गया है जो चालक था उसे पकड़ा गया है और यह ट्रक को प्लीस ने अपने कबजे में लिया गया और इस जानवरों को उतारा जाएगा बाहर पुलीस की मैं बात करूं तो यह देखे यह पूरी तरह से मैं ट्रक की फिर जानवर दे दूँ की 18 से 20 जानवर इसके ट्रक के अंदर है यह और मैं फिर आपको बता दूँ की पुलीस की सबसे बड़ी कामयाबी अगर मैं कहूं राहुल जंबाल जी की तो उनके दौरा यह पहला दिन था और पहले दिन उन्होंने यह पहले दिन उन्होंने यह देखे मैं ट्रक का नंबर फिर आपको रूदा दू किस ट्रक का नंबर देखे यह जेके 03 Trek इसे सबसे बड़ा ट्रॉला जिसे हैवी गाड़ी जिसे कहा जैए वो गाड़ी है उन्हें किस तरह से उतारा जाए कि टरक बढ़ा है काफी है כिस तरह से उटारा जाए वही उन्हें की यूर से देखा जा रहाए कि अब 18 से 20 मैं फिर आपको बता दूं कि 18 से 20 जानबर इसके अंदर नुधारी पशुव जिसे काई गाये हैं, इसके अंदर बैल हैं, इसके अंदर, उन्हें जम्मू से कश्मीर की ओर ले जाया जा रहा था। लेकिन यहां के जो अधिकारी राहु जुम्बाल, उधंपुर असचो रगवीर सिंग मोकै पर पहुंचे हैं, उनकी ओर से। मैं यह भी आपको बता दूं कि देखे एक इसे एक साइड पे खिड़की से रहती है उस खिड़की में रेते से भरे हुए जो बोरु कहा जाए जिने बैग कहा जाए रेते से भरे हुए जो बैग ते वो रखे गए ताकि पुलिस जब चेक करें तो उन्हें कुछ भी नजल न पर बाहर नहीं आएगी अवाज भी बाहर नहीं आएगी लिए मैं बता दूं कि घड़की लहती है यहां पर रेते से से भरे हुए बैग रखे गये थे ताकि आवाज कोई भी बाहर ना आए जानबरों की आवाज ना आए अगर पुलिस चेक भी करे तो ये उन्हें नजर ना है लेकिन पुलिस के हाथ, कानून के हाथ काफी लंबे रहते हैं जो भी चाहे ये कर ले, चाहे वो नशा तसकर हो, चाहे वो पशू तसकर हो पुलिस के हाथों से ये लोग बच नहीं पाते हैं लेकिन आज इस सबसे बड़ी काम्याभी और रोन दमेल जो अधिकारी हैं उन्हें मिली है और उनके द्वारा उनके द्वारा इन पश्वों को पकड़ा गया ये देखिए इन पश्वों को पकड़ा गया है और एक व्यक्ति एक व्यक्ति को भी पकड़ा गया मैं फिर आपको बता दूँ कि उधंपूर मैं फिर आपको बता दूँ कि उधंपूर राउन तमेल के जो इन चार्ज है और राहुल जुंबाल पहला दिन था हमकाज और पहले दिन उने बड़ी बहुत बड़ी काम्याबी मिली है सबसे बड़ा जो ट्राला जिसे कहा जाए इसके अंदर 20 ठारा से 20 दुधारी पशुआ जे जम्मू से कश्मीर के उर ले जाया जा रहा था एक विक्ति गो भी पकड़ा गया इस ट्रक को भी अपने कबजे में लिया गया और जानबरों को उतारा जा रहा है नीचे मैं फिराव को दादू की बड़े बूरे तरीके से इने बांदा जाता है और उसके बाद बांदने के बाद इने इस ट्रक में पैक किया जाता है लेकिन पुलीस के रहते इस जो कोशिश थी इसे नाकाम किया गया है तक को कबजे में लिया गया एक वेक्टी भी पकड़ा गया है और पुलीस की कारवाई आगे भी जारी रहेगी कैमरा मैं नजय के साथ रवी सिंग वीरा चैनल उधम